दर्शकों, मैं आपको आज दिनांक 6 मई 2024 वार सोमवार, वैशाख कृष्ण पक्ष तिथि त्रयोदशी तिथि, ऋतु ग्रीष्म ऋतु, विक्रम संवत 2081 का राशिफल बताने जा रहा हूँ, जो कि अनेकों पंचांगों का संग्रह एवं ज्योतिष शास्त्र के आधार पर नोट्स तैयार करके अपने YouTube channel Shri Narayan Prasadam पर वीडियो के माध्यम से आपके सामने आपके नाम का राशिफल प्रस्तुत है। आज तक जिस भी दर्शक ने अपने नाम का राशिफल सुना, उसने हमें कमेंट करके या फिर फ़ोन कॉल के माध्यम से 100% सही और सटीक बताया है। परंतु दर्शकों, हमारे राशिफल के वीडियो सुनने से उसी दर्शक को लाभ प्राप्त होता है जिसने हमारी पूरी वीडियो को ठीक से सुना है और राशिफल के अंत में बताए गए उपायों की ठीक से पालना की है। मतलब कि जो हमने राशिफल के बारे में आज के दिन के कुछ टिप्स हमने बताए, उनको ठीक से सुना है और उनका पालन किया है, तो उसी व्यक्ति को लाभ हुआ है। अगर आप वीडियो को आधा अधूरा देखते हैं तो ठीक इसी मुहावरे की तरह सिद्ध होगा जैसे कहा जाता है कि अध जल गगरी छलकत जाए। दर्शकों, आज नक्षत्र रेवती नक्षत्र, आज चंद्रमा मीन राशि में और सूर्य meshrashi में रहेगा तथा राहु काल का समय प्रातः सात बजकर उन्नीस मिनट से प्रातः आठ बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा, जो कि कोई भी शुभ कार्य करने के लिए अच्छा नहीं मानते हैं। राहु काल के समय कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज अभिजित मुहूर्त ग्यारह बजकर बावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक है, जो कि किसी भी नए कार्य को प्रारंभ करने के लिए अति उत्तम है, शुभ माना जाता है। राशिफल के अंत में बताने वाला हूं कि आज सोमवार के दिन हम ऐसे कौन से उपाय करें आज दिन हमारे लिए शुभ एवं मंगलमय हो। जैसे कि घर से यात्रा के लिए निकलें तो क्या खाकर निकलें जिससे कि आपकी यात्रा सफल रहे और आपका दिन शुभ हो। आज सोमवार के दिन कौन सी दिशा में यात्रा करें और कौन सी दिशा में यात्रा करने से बचें। सोमवार के दिन कौन से देवी देवता व भगवान को पूजने की अधिक मान्यता है। सोमवार के दिन कौन सी वस्तु दान करें तथा पूजा करते समय कौन से रंग के वस्त्र पहने एवं अपनी कार्य सिद्धि के लिए आज भगवान के सामने कौन से मंत्र का जाप करें। यह सब जानने के लिए आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें। अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि अगले दिन के राशिफल का नोटिफिकेशन आपको आसानी से प्राप्त हो सके। दर्शकों, आप अपना राशिफल सुनने के बाद हमारा मनोबल बढ़ाने के लिए एक पॉजिटिव सकारात्मक कमेंट जरूर करें, जिससे कि हमारा मनोबल बढ़े और हम बेहतर तरीके से आपका राशिफल सुनाने के लिए उत्सुक रहें। दर्शकों, अब हम बात करते हैं आपके राशिफल के बारे में।
meshrashi, जिनके नाम का पहला अक्षर आ, ला, ई से शुरू होता है, पॉजिटिव क्या रहेगा? सकारात्मक आर्थिक स्थिति बेहतर होगी, फायदे के रास्ते खुलेंगे, लंबे समय से चली आ रही कोई चिंता समाप्त होगी, जिससे मानसिक शांति रहेगी। घर की व्यवस्था को बनाए रखने में ठोस और महत्वपूर्ण निर्णय भी सफल रहेंगे। नेगेटिव क्या रहेगा? ग्रह स्थिति में कुछ प्रतिकूलता भी रहेगी। सब कुछ ठीक होने के बावजूद भी मन में कुछ नकारात्मक विचार और आ सकते हैं। कुछ समय प्रकृति के साथ मेडिटेशन में समय व्यतीत करना आपको सुकून देगा। बच्चे पढ़ाई पर ध्यान दें। व्यवसाय में व्यवसाय में आपको अपनी मेहनत के अनुरूप उचित फल मिलेंगे। इंपोर्ट एक्सपोर्ट संबंधी मामलों में किसी पर बिना सोचे समझे भरोसा ना करें, पहले उससे संबंधित उचित खोजबीन करना जरूरी है। नौकरी पेशा लोगों का अधीनस्थ कर्मचारियों पर दबदबा रहेगा। प्रेम संबंधों में पारिवारिक सदस्यों के बीच सुखद और सौहार्दपूर्ण संबंध रहेंगे। प्रेम के मामलों में आप भाग्यशाली रहेंगे। स्वास्थ्य में थकान और कमजोरी की वजह से स्वभाव में कुछ चिड़चिड़ापन रह सकता है। कुछ समय मेडिटेशन में भी व्यतीत करें। आपका भाग्यशाली रंग आसमानी और भाग्यशाली अंक आठ है। अब आगे बात करते हैं वृषभ राशि के बारे में। वृष राशि जो कि जिनके नाम का अक्षर बा, वा, उ, ए से शुरू होता है, पॉजिटिव क्या रहेगा वृष राशि वालों के लिए आज के दिन? आप खुद में आत्मविश्वास महसूस करेंगे। अपनी महत्वपूर्ण योजना पर काम करने के लिए अच्छा समय है। घर के सदस्यों के साथ विचार विमर्श करना आपके लिए सुकूनदायक रहेगा और उचित समाधान भी मिलेगा। नेगेटिव क्या रहेगा? दिखावे के चक्कर में कर्ज लेने से बचें, क्योंकि चुकाना मुश्किल होगा। घर में कुछ अव्यवस्था जैसी स्थिति रह सकती है, इसलिए उन पर ध्यान देना आवश्यक है। किसी निकट संबंधी द्वारा कोई सुखद समाचार मिल सकता है। अपना मनोबल मजबूत रखें। व्यवसाय में, बिजनेस में परेशानियां रहेंगी। अपनी कार्य प्रणाली में सुधार लाने हेतु घर के वरिष्ठ सदस्यों के साथ सलाह मशवरा करें। यकीनन कोई सॉल्यूशन निकलेगा, जल्दी ही इसके अच्छे नतीजे मिलेंगे। प्रेम संबंधों में बच्चों की किसी समस्या को लेकर चिंता रहेगी। बेहतर होगा कि आपसी सूझबूझ से समस्या का हल निकालें। स्वास्थ्य में दिमागी काम ज़्यादा करने की वजह से सिर में भारीपन महसूस हो सकता है। योगा मेडिटेशन करने से सुकून मिलेगा।
आपका भाग्यशाली रंग सफेद है और भाग्यशाली अंक आठ है। अब आगे बात करते हैं मिथुन राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर का, छा, घा, हा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा मिथुन राशि वालों के लिए आज के दिन? इस समय वित्तीय मामलों को लेकर लिया फैसला फायदेमंद होगा। आपका पूरा फोकस अपने घर तथा परिवार पर होगा तथा कई रुके हुए कार्य पूर्ण करेंगे। किसी अपरिचित से मुलाकात द्वारा आपकी किसी समस्या का हल निकल सकता है। नेगेटिव क्या रहेगा? अचानक ही घर में मेहमानों के आगमन से कुछ महत्वपूर्ण कार्यों में अवरोध आएगा तथा खर्चों की अधिकता रहेगी। अपने व्यवहार में लचीपा ल, लचीलापन रखना जरूरी है, इसलिए थोड़ा विनम्र रहें। समय रहते अपनी गलतियों को सुधारने का प्रयास करें। व्यवसाय में क्या रहेगा आज के दिन? प्रतिद्वंदियों की गतिविधियों को लापरवाही में ना लें। व्यावसायिक प्रतिस्पर्धा में आपको कड़ी मेहनत की जरूरत है। हालांकि आय की स्थिति बढ़ेगी और नौकरी में आपका कोई टारगेट आसानी से हल होने की संभावना है। प्रेम संबंधों में पारिवारिक लोगों के साथ आनंद और उल्लासपूर्ण समय व्यतीत होगा। लव पार्टनर के साथ डेटिंग पर जाने के अवसर मिलेंगे। स्वास्थ्य में आयुर्वेदिक घरेलू चीज़ों को अपने आहार में शामिल करें, इससे आप स्वयं को ऊर्जा तथा स्फूर्ति से भरपूर महसूस करेंगे। आपका भाग्यशाली रंग बादामी और भाग्यशाली अंक आठ है। अब आगे बात करते हैं कर्क राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर डा हे से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा कर्क राशि वालों के लिए आज के दिन? आज दिन बहुत ही व्यस्तता भरा रहेगा। साथ ही पारिवारिक सुख सुविधाओं संबंधी वस्तुओं की शॉपिंग में भी मधुर समय व्यतीत होगा। खर्चों ज़्यादा होंगे लेकिन इनकम सोर्स भी बने रहेंगे। पुरानी नकारात्मक बातों का वर्तमान वर्तमान पर हावी ना होने दें, वरना इससे आपका आज भी तनावपूर्ण हो जाएगा। महिलाएं विपरीत लिंगी व्यक्तियों के साथ बातचीत के दौरान सावधानी बरतें, अन्यथा किसी प्रकार की बदनामी हो सकती है। परिस्थितियों के अनुरूप ही अपनी कार्य प्रणाली रखें। विपक्ष सक्रिय रह सकता है। इस समय आंतरिक सुधार या स्थान में कुछ बदलाव लाने की आवश्यकता है। ऐसा करना आपके लिए फायदेमंद होगा। ऑफिशियल यात्रा को आज स्थगित कर दें।
प्रेम संबंधों में परिवार में सुख शांति रहेगी और रहन सहन भी और अधिक अच्छा होगा। प्रेम संबंधों में कुछ मतभेद होने से दूरियां आ सकती हैं। स्वास्थ्य में वर्तमान मौसम की वजह से खान पान और दिनचर्या की संयमित रखना जरूरी है, इससे स्वास्थ्य ठीक रहेगा। आपका भाग्यशाली रंग हरा और भाग्यशाली अंक चार है। आगे बात करते हैं सिंह राशि के बारे में। पॉजिटिव क्या रहेगा सिंह राशि वालों के लिए? आज के दिन प्रॉपर्टी या वाहन की खरीदारी संबंधी योजनाएं बन रही हैं तो उससे संबंधित कोई कार्रवाई शुरू हो सकती है। कोई उधार दिया हुआ पैसा वापस मिलने की पूरी संभावना है। अध्ययनरत बच्चों को प्रोफेशनल पढ़ाई में उचित सहयोग मिलेगा। नेगेटिव, किसी निकट संबंध के विवाहित जीवन में कुछ तनाव आने से चिंता रहेगी। आपकी मध्यस्थता और सलाह काफ़ी हद तक उनकी समस्याओं को सुलझाने में सक्षम भी हो सकते हैं, परंतु अपने व्यक्तिगत कार्यों पर भी ध्यान दें। व्यवसाय में, बिजनेस में आपकी कोशिशों के अच्छे नतीजे मिल सकते हैं। इस समय विरोधाभासी प्रवृत्ति के लोगों से दूरी बनाकर रखें। कोई लाभदायक व्यवसाय की यात्रा भी हो सकती है। नौकरी पेशा लोगों को आपस में उचित व्यवहार बनाकर रखना जरूरी है। प्रेम संबंधों में पति पत्नी के बीच किसी गलतफहमी को लेकर तनाव रहेगा, इसका असर घर की व्यवस्था पर न पड़ने दें। स्वास्थ्य स्वास्थ्य में तनाव, अवसाद और मौसमी बीमारियों से अपना बचाव रखें। इसका नकारात्मक प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। आपका भाग्यशाली रंग केसरिया और भाग्यशाली अंक दो है। अब आगे बात करते हैं कन्या राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर पा, ठा, तीन पड़ा, टा से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? अपनी दिनचर्या शुरू करने से पहले पूरे दिन की कार्य प्रणाली की रूपरेखा बना लें तो अवश्य ही सफलता मिलेगी। धार्मिक संस्थाओं से जुड़ना और उनका सहयोग करना भी आपको सुकून देगा, साथ ही आध्यात्मिक उन्नति भी होगी। नेगेटिव क्या रहेगा? अनावश्यक खर्चों पर कटौती करने से आपकी आर्थिक समस्या काफ़ी हद तक सुलझ सकती है। अपनी महत्वपूर्ण वस्तुएं संभाल कर रखें, क्योंकि उनके चोरी होने से खोने की आशंका है। विद्यार्थी तथा युवा मौज मस्ती के मूड में रहेंगे। व्यवसाय में अपनी कार्य प्रणाली में उचित उचित व्यवस्था बनाने से व्यवसायिक गतिविधियों में कुछ सुधार आएगा। अपने कार्यों को योजनाबद्ध तरीके से करते चलें। सहयोगियों की सलाह पर भी अवश्य ध्यान दें। सरकारी नौकरी वालों को विशेष जिम्मेदारी मिल सकती है।
प्रेम संबंधों में पति पत्नी के संबंध बेहतर रहेंगे, परंतु प्रेम संबंधों में आपसी सामंजस्य की कमी की वजह से गलतफहमियां आ सकती हैं। स्वास्थ्य में गैस और एसटीडी की समस्या से राहत पाने के लिए व्यायाम अवश्य करें। साथ ही खान पान का तरीका बदलने की ज़रूरत है। आपका भाग्यशाली रंग बादामी और भाग्यशाली अंक तीन है। तुला राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर रा और ता से शुरू होता है, पॉजिटिव क्या रहेगा? तुला राशि वालों के लिए आज के दिन नए कामों की योजना बनेंगी, उन पर काम करने के लिए अपने कॉन्टैक्ट से भी मदद मिलेगी। सफलता के लिए मेहनत बहुत करनी होगी। कोई विशेष मकसद के लिए प्रयासरत लोगों को कोई शुभ समाचार मिलेगा। नेगेटिव क्या रहेगा? दोपहर बाद कुछ असमंजस और चुनौती भरा समय रहेगा। अपने कार्यों को पूरा ध्यान से करें। जरा सी लापरवाही के परिणाम कष्टपूर्ण हो सकते हैं। निवेश संबंधी कार्यों को आज स्थगित रखें। कुछ समय परिवारजनों के भी लिए समय निकालना बहुत ज़रूरी है। व्यवसाय में, व्यवसायिक मामलों में किसी पर भी अधिक भरोसा ना करें। कोई आपके साथ विश्वासघात कर सकता है। अपना मैनेजमेंट और कर्मचारियों के साथ उचित तालमेल बनाकर रखना प्रोडक्शन और अधिक बढ़ाएगा। सरकारी सेवारत लोगों को आज कोई खास कार्यभार संभालना पड़ेगा। प्रेम संबंधों में जीवन साथी तथा परिवारजनों की सलाह आपके लिए भाग्योदयदायक रहेगी। मनोरंजक गतिविधियों में भी मस्ती भरा समय व्यतीत होगा। स्वास्थ्य में खांसी जुकाम जैसी परेशानी रहेगी। आयुर्वेद का इस्तेमाल करना बहुत अधिक लाभदायक रहेगा। आपका भाग्यशाली रंग लाल और भाग्यशाली अंक सात है। अब आगे बात करते हैं वृश्चिक राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर ना और या अक्षर से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा वृश्चिक राशि वालों के लिए आज के दिन? कुछ दैनिक उलझनों से निजात पाने के लिए कुछ समय एकांत अथवा अपने रुचिपूर्ण कार्य में जरूर व्यतीत करें। आज का दिन धन संबंधी किसी निवेश के लिए बहुत ही उत्तम है। आर्थिक स्थिति को मजबूत करने में भी अपना ध्यान लगाएं। नेगेटिव क्या रहेगा? अपने काम से भी मतलब रखें तथा दूसरों के काम में हस्तक्षेप ना रखें और ना ही बिन मांगे सलाह दें। किसी पड़ोसी और बाहरी व्यक्ति के साथ कहा सुनी हो सकती है। बच्चों की समस्या के समाधान में भी कुछ समय अवश्य लगाएं। व्यवसाय में बिजनेस में नए प्रोजेक्ट से जुड़े कड़े फैसले लेने में सक्षम रहेंगे। प्रॉपर्टी के बिजनेस में कोई डील हो सकती है। नौकरी में लक्ष्य अथवा टारगेट को पूरा करने का दबाव के कारण आज भी समय देना पड़ेगा। प्रेम संबंधों में घर में सुख शांति भरा वातावरण रहेगा। अचानक किसी पुराने मित्र से मुलाकात आपको खुशी और नई ऊर्जा प्रदान करेगी। स्वास्थ्य में बदहजमी और पेट खराब होने जैसी समस्याओं से परेशान रहेंगे। बाहर के खाने पीने की चीज़ों से परहेज करें। आपका भाग्यशाली रंग नीला और भाग्यशाली अंक पाँच है। अब आगे बात करते हैं धनराशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर ये, धा, फा, भा अक्षर से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा? धनराशि वालों के लिए आज के दिन व्यवस्थित दिनचर्या रहेगी। कोई कानूनी कार्रवाई चल रही है तो किसी अनुभवी के मार्गदर्शन में आपकी समस्या हल हो सकती है। युवाओं को प्रतियोगी परीक्षा में सफलता मिलेगी। अपने नज़दीकी लोगों के साथ खुशनुमा समय व्यतीत होगा। नेगेटिव व्यक्तिगत अथवा सामाजिक मामलों में चल रही उलझनों की वजह से दिनचर्या कुछ अस्त व्यस्त रहेगी। कुछ लोगों के साथ विरोधाभासी चीज़ें भी उभरेंगी, जिसकी वजह से जोश और उमंग में कमी आ सकती है। अन्यथा आपको अपने ही किसी बात पर शर्मिंदगी महसूस होगी। व्यवसाय में, कारोबार में नई गतिविधियों पर विचार होगा और उन्हें क्रियान्वित करने का भी अनुकूल समय है। युवाओं को भी अपने करियर संबंधी उचित परिणाम हासिल होंगे, परंतु आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी। नौकरी पेशा लोगों को किसी ऑफिसर की वजह से परेशानी हो सकती है। प्रेम संबंधों में कुछ समय जीवन साथी तथा पारिवारिक सदस्यों के साथ भी जरूर व्यतीत करें। लव पार्टनर को कुछ उपहार देना संबंधों में मधुरता लाएगा। स्वास्थ्य में आपका रुख पहले से ज़्यादा सकारात्मक, उदारवादी और गर्मजोशी से भरा होगा। आप मानसिक व शारीरिक रूप से स्वस्थ महसूस करेंगे। आपका भाग्यशाली रंग जामुनी और भाग्यशाली अंक आज चार है। अब आगे बात करते हैं मकर राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर भो, जा, खा, गा अक्षर से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा मकर राशि वालों के लिए आज के दिन? कोई भी पारिवारिक समस्या चल रही है तो आज आपसी विचार विमर्श द्वारा समाधान मिल सकता है। भावनात्मक रूप से आप खुद को सशक्त और ऊर्जावान महसूस करेंगे। युवाओं को अपने करियर से संबंधित कोई समस्या दूर हो सकती है। नेगेटिव क्या रहेगा? बाहरी लोगों के हस्तक्षेप से घर के सदस्यों के बीच कुछ मनमुटाव की स्थिति बन सकती है, परंतु सावधानी बरतने से जल्दी ही सब ठीक हो जाएगा।
जिम्मेदारियों का निर्वहन करने में किसी भी तरह का आलस करना ठीक नहीं है। व्यवसाय में, बिजनेस में जल्दबाजी न करें, सोच समझ कर कोई फैसला लें। राजनीतिक तथा महत्वपूर्ण लोगों के साथ अपने संपर्क बनाए रखना बहुत ही ज़रूरी है, भविष्य में फ़ायदा देंगे। नौकरी में समस्या आज कुछ हल हो जाएंगे और प्रेम संबंधों में, परिवार में धार्मिक गतिविधि से सकारात्मक और सुकून भरा माहौल रहेगा। किसी अविवाहित सदस्य के विवाह संबंधी कोई बेहतर रिश्ता आ सकता है। स्वास्थ्य में तनाव की वजह से ब्लड प्रेशर और डायबिटीज जैसी संबंधी समस्या बढ़ सकती हैं। किसी भी परिस्थिति में सकारात्मक रहें और प्रसन्न रहें। भाग्यशाली रंग आपका हरा है और भाग्यशाली अंक तीन है। अब आगे बात करते हैं कुंभ राशि के बारे में, जिनके नाम का पहला अक्षर गु, सा सा सा, दा अक्षर से शुरू होता है। पॉजिटिव क्या रहेगा आज कुंभ राशि वालों के लिए? आर्थिक स्थिति तो सामान्य ही रहेगी, लेकिन अपना बजट संतुलित रखें, अपनी योग्यता पर विश्वास रखकर आगे बढ़ते रहें। आप अपने अंदर सकारात्मक ऊर्जा महसूस करेंगे, शायद कोई देवीय शक्ति का आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है। नेगेटिव क्या रहेगा आज कुंभ राशि वालों के लिए? किसी भी तरह के लेन देन संबंधी मामलों में सावधानी बरतने की ज़रूरत है। विद्यार्थियों को अपने पढ़ाई के प्रति बिल्कुल भी लापरवाही करना उचित नहीं है, अन्यथा इसका नकारात्मक प्रभाव आपके रिजल्ट पर पड़ सकता है। भाइयों के साथ संबंध मधुर बनाकर रखना आपका दायित्व रहेगा। व्यवसाय में, व्यापार में स्टाफ और कर्मचारियों के बीच उचित अनुशासन और व्यवस्था बनाकर रखें। हालांकि व्यवसायिक गतिविधियां सुचारू रूप से चलती रहेंगी। आर्थिक समस्याएं काफ़ी ठीक हो जाएंगी। आप इसमें दूसरों के मामलों में हस्तक्षेप ना ही करें तो उचित रहेगा। प्रेम संबंधों में पारिवारिक सदस्यों के बीच कुछ मनमुटाव की स्थिति रहेगी। थोड़ी सी सावधानी बरतने से आपसी संबंधों में और अधिक मजबूती आएगी। स्वास्थ्य में स्वास्थ्य ठीक रहेगा। सिर्फ ज़्यादा काम की वजह से पैरों में दर्द और थकान जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है। आपका भाग्यशाली रंग नीला है और भाग्यशाली अंक एक है। अब आगे बात करते हैं मिथुन राशि, सॉरी मीन राशि के बारे में। मीन राशि जिनके नाम का पहला अक्षर दी, चा, झा था अक्षर से शुरू होता है। तो आज मीन राशि वालों के लिए पॉजिटिव क्या रहेगा? अपना कोई सपना साकार करने के लिए आत्मविश्वास और मेहनत की ज़रूरत है। ये गुण आप में हैं। विद्यार्थियों को प्रतियोगिता संबंधी परीक्षा में बेहतर परिणाम मिलेंगे। कोई प्रोजेक्ट समय पर कंप्लीट हो जाएगा। नेगेटिव क्या रहेगा? आज कई तरह की गतिविधियों में व्यस्तता रहेगी। घर के किसी वरिष्ठ सदस्य को स्वास्थ्य को लेकर दिनचर्या कुछ अस्त व्यस्त भी हो सकती है। बच्चों की किसी गलती को गुस्से की बजाय शांतिपूर्ण तरीके से सुधारने का प्रयास करें। व्यवसाय में बिजनेस पार्टियों के साथ संपर्क में रहें। आपको उचित ऑर्डर और नए अनुबंध मिल सकते हैं। काम सही समय पर पूरे हो जाएंगे। स्टाफ और कर्मचारियों का भी भरपूर सहयोग बना रहेगा। नौकरी पेशा लोगों को ट्रेवल संबंधी समाचार मिल सकता है। प्रेम संबंधों में पति पत्नी के बीच भावनात्मक तथा सहयोगात्मक संबंध रहेंगे। आपसी संबंधों में भी नज़दीकियां रहेंगी। स्वास्थ्य में अत्यधिक शारीरिक और मानसिक मेहनत की वजह से थकान और कमजोरी महसूस हो सकती है। इम्यूनिटी स्ट्रांग बनाकर रखें। आपका भाग्यशाली रंग नीला और भाग्यशाली अंक तीन है। दर्शकों, ये रहा हमारा राशिफल। अब हम आपको कुछ आज के दिन के लिए टिप्स बता रहे हैं, तो आप उन टिप्सों को, उपायों को ज़रूर पालन करें। तो वो टिप्स क्या हैं हम बताने जा रहे हैं। आप हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें। आपको ही उन टिप्सों से, उपायों से लाभ होने वाला है। दर्शकों, somvarkeupay कुछ इस प्रकार हैं। अगर आप इन उपाय को ठीक से पालना करते हैं तो आपका दिन शुभ एवं मंगलमय रहने वाला है। तो सोमवार को क्या खाकर बाहर निकलना चाहिए? दुग्ध या उससे बने पदार्थ या खीर खाकर अथवा दर्पण में अपना मुंह देखकर मस्तक पर तिलक लगाकर यात्रा करें। दोनों उपाय कर यात्रा करें तो शुभ संभावना में बहुत वृद्धि होती है। पान खाकर निकलें या फिर किसी पौधे में पानी डालकर निकलें तो यात्रा चार गुना अधिक शुभ रहने वाली है। सोमवार व्रत में कौन सा फल नहीं खाना चाहिए? खट्टे फल जैसे संतरा, अंगूर और नींबू को खाने से भी एसिडिटी हो सकती है। इन फलों की जगह आप चीकू, तरबूज या खरबूज जैसे फल खा सकते हैं। ये फल पेट के लिए आरामदायक भी रहते हैं।
सोमवार के दिन कौन से भगवान की पूजा करनी चाहिए? धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सोमवार का दिन भोले शंकर को समर्पित होता है। इस दिन विधि विधान से भगवान शंकर की पूजा अर्चना करनी चाहिए। शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय कौन सा मंत्र बोलना चाहिए? कहा जाता है कि भगवान शिव सिर्फ एक लोटा जल चढ़ाने से भी प्रसन्न हो जाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय किस मंत्र का जाप करना चाहिए? बता दें कि मान्यताओं के अनुसार भगवान भोलेनाथ की कृपा पाने के लिए जलाभिषेक करते समय आपको ओ श्री भगवते शंभाय शिव शिवाय नमः, श्री भगवते सांब शिवाय नमः स्थानीयम जलम समर्पयामि। पुनः मैं बता देता हूँ कि श्री भगवते सांब शिवाय नमः स्थानीयम जलम समर्पयामि मंत्र का जाप करना चाहिए। शिव जी का प्रिय मंत्र क्या है? ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधतम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव वंदनान मृत्योर्मोक्षीयमामृतात्। इस मंत्र का आप जाप करें। शिव जी का मूल मंत्र कौन सा है? भगवान शिव की आराधना का मूल और सबसे सरल मंत्र ओम नमः शिवाय, अर्थात मैं अपने आराध्य भगवान शिव को नमन करता हूँ। इसके बाद दूसरा मंत्र है महामृत्युंजय मंत्र। महामृत्युंजय मंत्र को प्राय किसी भी प्रकार के भय से मुक्ति पाने के लिए, मृत्यु के भय से मुक्ति पाने के लिए, शत्रु के भय से मुक्ति पाने के लिए जपा जाता है। सोमवार का व्रत कितने बजे तोड़ना चाहिए? इस व्रत को सोमवार के दिन सूर्योदय से पहले शुरू करें और शाम की पूजा के बाद प्रसाद ग्रहण करने के बाद ही व्रत का पारायण करें। शिव पुराण के अनुसार 16 सोमवार व्रत की पूजा दिन के तीसरे पैर में यानी चार बजे के आसपास शुरू करनी चाहिए। सूर्यास्त से पहले पूजन संपूर्ण हो जाना चाहिए। सोमवार व्रत के नियम क्या हैं? सोमवार के दिन व्रत रखने के रखने वाले व्यक्ति को सुबह सबसे पहले उठकर स्नान करना चाहिए। इसके बाद शिव जी को जल और बेलपत्र चढ़ाना चाहिए। साथ ही विधि विधान से शिव गौरी की पूजा करनी चाहिए। सोमवार के व्रत में भगवान शिव की पूजा के उपरांत उनको मालपुए का भोग लगाया जाता है। पीरियड के कितने दिन बाद शिव जी की पूजा करनी चाहिए? यदि पीरियड्स के अवधि सात दिन है तो आठवें दिन मंदिर में प्रवेश किया जा सकता है। वैसे यदि हम ज्योतिष की माने तो आमतौर पर पीरियड समाप्त होने के बाद पांचवें दिन आप मंदिर में प्रवेश कर सकती हैं।
क्या पीरियड्स के दौरान शिवलिंग को छू सकती हैं माता बहनें? आवश्यक मुख्य गुण समर्पित भक्ति है। क्या पीरियड के दौरान शिवलिंग के दर्शन किए जा सकते हैं? नहीं। पीरियड्स के दौरान पाँच दिनों तक किसी भी भगवान शिव के मंदिर में जाने की अनुमति नहीं है। भगवान शिव से क्षमा कैसे मांगें? शिव गायत्री मंत्र अत्यंत शक्तिशाली है। यह आपको मानसिक शांति देता है और इससे भगवान शिव प्रसन्न होते हैं। यह एक बहुत ही शक्तिशाली मंत्र है जो आपको अपने जीवन के दौरान किए गए किसी भी पाप के लिए भगवान शिव से क्षमा मांगने में मदद करता है। शिव जी का गायत्री मंत्र कौन सा है? शिव जी का गायत्री मंत्र ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। शिव तारक मंत्र ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। पूजा से पूर्व शिव जी को प्रसन्न करने का मंत्र नमः शंभाय च मयो भयाय च नमः शंकराय च मस्कराय च नमः शिवाय च शिवतराय च मंत्र पढ़ना चाहिए। गायत्री मंत्र कितने दिन में सिद्ध हो जाता है? गायत्री मंत्र को सिद्ध करने में कितना समय लगता है अथवा उस सिद्धि को प्राप्त करने की संपूर्ण विधि क्या है? गायत्री मंत्र को सिद्ध करने के लिए 24 लाख बार जाप करना पड़ता है, जो कि बहुत ही ग्रस्त धर्म में रहते हुए कठिन है। गायत्री मंत्र कब नहीं करना चाहिए? गायत्री मंत्र जाप करते समय आपका मुंह कभी भी दक्षिण दिशा की ओर नहीं होना चाहिए। पूर्व दिशा की ओर मुंह करके जाप करना उत्तम माना जाता है। मांस, मछली या मदिरापान का सेवन करने के बाद कभी भी गायत्री मंत्र का जाप न करें। ऐसा करने वालों को जीवन में बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो दर्शकों, ये सोमवार के कुछ टिप्स रहे। आपको हमारे ये टिप्स उपाय कैसे लगे, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे कि हमारा मनोबल और बढ़े और हम अच्छी अच्छी राशिफल बनाने के लिए हम उत्सुक रहें। तो मैं विदा लेता हूँ। राधे राधे, जय श्री राधे।